नमस्कार साथियों, knowledge with CM YouTube channel में आपका एक बार फिर स्वागत है। जैसा कि आप सभी को पता है कि मार्च माह का जो वेतन भुगतान है, जो छत्तीसगढ़ के शिक्षक है के साथ साथ जो अन्य विभाग के कर्मचारी है, उनको अभी उनका मार्च माह का वेतन भुगतान नहीं हो पाया है। तो चलिए आज की वीडियो में हम बताते हैं कि वह कौन सा कारण है जिसके कारण से शिक्षक विभाग की जो कर्मचारी है और साथ ही अन्य विभाग के कर्मचारी जिनको मार्च माह का वेतन का भुगतान अभी तक के नहीं हो पाया है। तो देखिए आपके सामने स्क्रीन पर दिखाई पड़ रहा है कि यहाँ पर देखिए हेडिंग में दिखाई पड़ रहा है कि शिक्षक सहित सरकारी कर्मचारियों को भी अभी और करना होगा वेतन का इंतजार। यहाँ पे कहा गया है कि प्रदेश के शासकीय कर्मचारियों को वेतन के लिए अभी और इंतजार करना होगा। नया वित्तीय वर्ष शुरू हो गया है और शासकीय कर्मचारियों के वेतन भुगतान हेतु सभी जिला कोषालय को वित्त विभाग के द्वारा नया फॉर्मेट उपलब्ध कराया जाएगा, लेकिन अभी तक नया फॉर्मेट जारी नहीं होने के कारण जो प्रदेश के सभी शासकीय कर्मचारियों का वेतन लटक गया है। और वित्त विभाग से नया फॉर्मेट वाला सॉफ्टवेयर आने के बाद ही वेतन का भुगतान हो पाएगा। सरकारी कर्मचारियों को सीधे ट्रेजरी से होता है वेतन भुगतान। जैसे कि आप सभी को पता है कि सभी का जो भुगतान है ट्रेजरी के माध्यम से होता है, तो सरकारी सरकारी कर्मचारियों का वेतन भुगतान ट्रेजरी से सीधे उनके अकाउंट में होता है। इसके लिए वित्त विभाग द्वारा सॉफ्टवेयर तैयार किया गया है, जिसमें सभी विभागों द्वारा कर्मचारियों की उपस्थिति निर्धारित फॉर्मेट में दर्ज करने के बाद वेतन जनरेट हो जाता है। जिला कोषालय से वेतन पास होने के बाद कर्मचारियों की सैलरी सीधे उनके बैंक खाते में चली जाती है। नए वित्तीय वर्ष से वित्त विभाग वेतन के फॉर्मेट में कुछ बदलाव करने जा रहा है, लेकिन अभी तक उक्त सॉफ्टवेयर को सभी जिला कोषालय में नहीं भेजा गया है। सरकारी कर्मचारियों के हैं कई लोन चेक हो रहा है बाउंस। सरकारी कर्मचारियों और शिक्षकों को कई तरह के लोन ले रखे हैं, जिनकी किस्त महीने के दो या तीन तारीख को कटती है। वेतन मिलने में देरी होने और अकाउंट में पर्याप्त बैलेंस नहीं होने के कारण कई कर्मचारियों के चेक बाउंस भी हो रहे हैं। चेक बाउंस होने की स्थिति में कर्मचारियों को बैंक को अतिरिक्त जुर्माना भी भरना होगा। वहीं कई कर्मचारियों के फोन भी लोन की किस्त नहीं पटाने के कारण घनघनाने भी लगे हैं। साथ ही साथ सरकारी कर्मचारियों और शिक्षकों के मार्च माह के वेतन से आयकर गणना का गणना कर कटौती की जाती है। इस वित्तीय वर्ष से उनके वेतन में किस्तों में आयकर की कटौती करने की बात कही जा रही है। इसके लिए आयकर के हिसाब से अप्रैल माह के वेतन से कटौती की तैयारी है। इसकी भी स्थिति वेतन मिलने के बाद ही स्पष्ट हो पाएगी। वही नई फॉर्मेट आने में कितना समय और लगेगा, इसकी सही जानकारी किसी के पास फिलहाल उपलब्ध नहीं है। उम्मीद है एक दो दिनों में नया फॉर्मेट आते ही वेतन बनना शुरू हो जाएगा। वेतन बनाने वाले अधिकारियों ने भी इस संबंध में कहा है कि कर्मचारियों का जो वेतन है वह बनकर तैयार है। वित्त विभाग से जिला कोषालय में नया फॉर्मेट आना है, जिसके सर्वर के हिसाब से पेमेंट होगा। नया फॉर्मेट आते ही प्रदेश के सभी शिक्षकों सहित अन्य विभाग के जो सरकारी कर्मचारी हैं उनका वेतन का भुगतान होना शुरू हो जाएगा। तो साथियों, इससे क्लियर हो चुका है कि अभी मार्च माह का वेतन आने में कुछ समय और लग सकता है। तो साथियों, आज का जो वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट्स कर जरूर बताएं। फिर मिलते हैं साथियों इसी प्रकार की नई जानकारी नए वीडियो के साथ। तब तक के साथियों जय जोहार, जय छत्तीसगढ़, जय हिंद।